मई के महीने में lauki ki kheti करने के लिए सबसे जो ज़रूरी चीज़ होती है ना, वो होता है मिट्टी की बारीक तैयारी और आपको मचान का प्रबंधन अच्छे तरीके से करना होता है। मचान का प्रबंधन अच्छे तरीके से इसलिए करना होता है क्योंकि अब समय आ गया है, जून जुलाई का महीना ऐसा होता है ना, इस वक्त आंधी पांधी ज़्यादा आता है, हवाएं तेज़ चलती है और कई बार किसान बंधु का मचान नीचे गिर जाता है। तो जब किसान बंधु का मचान नीचे गिर जाता है और उसका सारा फसल बर्बाद हो जाता है तो इससे नुकसान किसान को ही होता है। इसलिए मचान का प्रबंधन lauki ki kheti के लिए हमें काफ़ी मजबूत करना चाहिए ताकि आगे आने वाले समय में हमारा मचान कभी नीचे नहीं गिरे। दूसरी, मिट्टी की बेसल डोजेज। lauki ki kheti में आपने बेसल डोजेज में मिट्टी की तैयारी करते वक्त जितनी खाद खली डालना है उतना डाल देते हैं। बाद में इसमें खाद देने में थोड़ी सी समस्याएं आती है, इसलिए शुरुआत में ही हम जब बेसल डोजेज, जब मिट्टी की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें खाद का उचित प्रबंधन कर दे। रासायनिक खाद काफ़ी कम मात्रा में डालनी है हमें और जो ऑर्गेनिक खाद है ना वो आप भर भर के आप अपने खेत में डाल सकते हैं। ऑर्गेनिक खाद में आप सबसे पहले सड़ी हुई गोबर ले सकते हैं, नीम की खल्ली ले सकते हैं, आप रेड़ी की खल्ली ले सकते हैं और आप अगर तोड़ी भी हो ना, तोड़ी जो सरसों होता है उसका भी अगर खल्ली आपको काली वाली सरसों उसकी अगर खल्ली हो तो आप उसका प्रयोग अपने खेतों में कर सकते हैं। और उसकी बारीक जुताई कम से कम उसकी तीन से चार जुताई बुआई से पहले ले लें। और उसके बाद अगर आपके खेतों में नमी की मात्रा कम दिखे तो क्यारी बना करके आप अपने खेत में पानी का भराव कर लें। उसके पश्चात हम अपने खेतों में बीज को लगाएं। डायरेक्ट आप बीज को भी लगा सकते हैं या फिर लौकी की नर्सरी तैयार करके आप उस प्लांट को भी लगा सकते हैं। अब लगाने की विधि, बहुत किसान इसको थोड़ा घना लगाते हैं, बहुत किसान इसको थोड़े सा डिस्टेंस दे करके लगाते हैं, लेकिन मेरी रिकमेंडेशन यही है कि एक से दूसरे पौधे की दूरी कम से कम छः से सात फीट ज़रूर रखें। ये पौधा आगे चल के इसकी लताएँ तो बहुत ज़्यादा होती ही हैं। जब पौधे से पौधे के बीच की दूरी ज़्यादा रहती है ना, इसमें हवाओं का समावेश होता रहता है, तो इससे इसकी फलन में भी असर पड़ता है, ज़्यादा पैदावार भी होता है और इसमें कीट भी काफ़ी कम मात्रा में आते हैं। अब कीट इसमें कौन-कौन से आ सकते हैं? सबसे ज़्यादा इसमें अटैक करते हैं थ्रिप्स। दूसरी जो कीट आती है ना, उड़ने वाली मक्खी। मक्खी जो होती है वो इसके नए फल जैसे ही तैयार होते हैं उसमें डंक मार देती है, वो फल सड़ जाता है, वो फल गिर जाता है, किसान को समझ में भी नहीं आता कि आखिर नए फल मर क्यों रहे हैं। और जो थ्रिप्स होता है ना वो इसके लताओं के जो मुंह होता है उस पर अटैक करता है, उस पर एकदम जम जाता है, उसको ग्रोथ नहीं करने देता, बढ़ने नहीं देता। इससे हमारे फसल काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होते हैं। तो थ्रिप्स से बचाव हेतु हम जो दो दवाएँ हैं ना, एक तो आपको फिप्रोनिल आती है, फिप्रोनिल बायर कंपनी के जंप में ये टेक्निकल आता है, और दूसरा इमिडाक्लोप्रिड। दवाएं तो और भी आती है, लेकिन ये जो दवा है ना इसको मैंने टेस्ट किया हुआ है, ये काफ़ी बेहतर वर्क करती है। इन दोनों को मिला करके और हम अपने खेतों में यूज करते हैं तो निश्चित रूप से काफ़ी बेहतर परिणाम देखने को मिलता है। और जो उड़ने वाली मक्खी है ना, उससे बचाव हेतु समय समय पे हमें इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे अपने खेतों में कर देनी चाहिए। इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे अपने खेतों में कर देने से ये उड़ने वाली मक्खी ख़त्म हो जाती है और जो नए फल की मरने की समस्या है ना, ये भी समाप्त हो जाता है। कई बार ये नए फल फंगस के अटैक की वजह से भी मरते हैं। तो जब इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे करिए, आप कोई भी हम स्प्रे कर रहे हैं ना, तो मेरी रिकमेंडेशन यही रहती है, चाहे लौकी की फसल हो या फिर कोई अन्य फसल, एक स्प्रे छोड़ के दूसरा स्प्रे जब हम अपने खेतों में करने जाते हैं, मतलब हर शेड्यूल में जब एक स्प्रे के बाद दूसरा स्प्रे हम करने जाते हैं ना, तो हमें अपने दवाओं के साथ में एक फंगिसाइड मिला लेनी चाहिए। फंगिसाइड सिर्फ आपको एक ही काम नहीं करता, इसके ये टेम्परेचर कंट्रोल में भी काफ़ी बढ़िया वर्क करता है, आपको टेम्परेचर मेंटेन रखने में। दूसरी, अगर फंगस की वजह से कई प्रकार की बीमारियां हमारे फसलों में आती है और ये जब हम स्प्रे कर देते हैं बीमारी की प्रतीक्षा किए बिना ना, तो ये उन बीमारियों को लगने ही नहीं देता है। तो इस तरीके से अगर हम lauki ki kheti करते हैं, अपने खेतों में सिंचाई का प्रबंधन प्रॉपर रखते हैं, तो निश्चित रूप से मई के महीने में की जाने वाली lauki ki kheti रिकॉर्ड तोड़ कमाई किसान बंधु को देती है और इससे किसान कभी असंतुष्ट नहीं होता। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे, वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, किसान हित में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।